शनिवार पंद्रह जनवरी को देर शाम जैसे ही विराट कोहली ने एक ट्वीट के जरिए टेस्ट मैचों की कप्तानी छोड़ने का फैसला किया, इसके बाद तो जैसे पूरा क्रिकेट जगत हैरान रह गया। टेस्ट की कप्तानी छोड़ने पर जहां विराट के फैंस को बड़ा झटका लगा, वहीं पर वर्ल्ड क्रिकेट में तो जैसे हड़कंप ही मच गया है। कई दिग्गज खिलाड़ियों को ये यकीन नहीं हुआ कि टेस्ट क्रिकेट को सबसे ऊपर रखने वाले किंग कोहली आखिर इतनी जल्दी इस फॉर्मेट की कप्तानी को कैसे अलविदा कह सकते हैं, जबकि टीम इंडिया के व्हाइट बॉल के कप्तान रोहित शर्मा भी विराट के अचानक कप्तानी छोड़ने के फैसले से हैरान हो गए हैं, जिसके बाद रोहित ने कोहली के फैसले पर हैरानी जताते हुए एक बड़ा बयान दे दिया है। तो आखिर पूर्व भारतीय टेस्ट कप्तान कोहली के कप्तानी छोड़ने पर क्या रहा रोहित शर्मा का रिएक्शन, इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी। साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज खत्म होने के बाद शायद ही किसी ने सोचा होगा कि विराट कोहली ऐसे अचानक से टेस्ट क्रिकेट की कप्तानी भी छोड़ देंगे, लेकिन कोहली ने ये पहले ही मन बना लिया था। जिस तरीके से पिछले पांच महीनों में ग्राउंड से बाहर कोहली और बी सी सी आई के बीच रिश्तों में खटास आई थी, विराट के इस फैसले में एक कारण ये भी हो सकता है। जिस तरह से विराट के टी ट्वेंटी कप्तानी छोड़ने के बाद वनडे में उनसे कप्तानी छीन ली गई, ये विराट जैसे स्टैचर खिलाड़ी के लिए किसी भी बड़े झटके से कम नहीं था। शायद कोहली भी इस फैसले को पचा नहीं पा रहे थे। कभी कहा गया कि विराट कोहली रोहित शर्मा की कप्तानी में नहीं खेलना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने साउथ अफ्रीका के खिलाफ वनडे मैचों के लिए बी सी सी आई से आराम मांगा है। उधर रोहित के दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज से बाहर होने पर यह तर्क दे दिया गया कि रोहित शर्मा विराट के साथ क्रिकेट नहीं खेलना चाहते, लेकिन विराट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर ये साफ कर दिया कि उनके और रोहित शर्मा के बीच में कोई भी मतभेद नहीं है और न ही उन्होंने बी सी सी आई से वनडे मुकाबलों के लिए आराम मांगा है। और इन सब तमाम सवाल और विवादों के बीच अफ्रीका के खिलाफ जब भारत के पास टेस्ट सीरीज जीतने का गोल्डन चांस था, बावजूद इसके टीम दो एक से श्रृंखला हार गई, तो किंग कोहली के लिए ये किसी बड़े झटके से कम नहीं था, जिसके बाद उन्होंने टेस्ट की कप्तानी से भी हटने का फैसला कर लिया। हालांकि हर किसी के लिए ये एक शॉकिंग न्यूज की तरह था। किसी को भी यकीन नहीं हुआ कि जिस तरीके से विराट कोहली ने भारत की टेस्ट टीम को दुनिया की नंबर वन टीम बनाया है और जिसके कारण आज लोगों का टेस्ट क्रिकेट की तरफ रुझान बढ़ा है, एक तरह से जिसने टेस्ट क्रिकेट को पुनर्जीवित किया है, वो खिलाड़ी सिर्फ एक ट्वीट करके कैसे इस फॉर्मेट की कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर सकता है। दिग्गज खिलाड़ियों से लेकर मौजूदा भारतीय टीम के खिलाड़ी भी विराट के इस फैसले से हैरान दिखे हैं। इसी कड़ी में भारत के टी ट्वेंटी और वनडे टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने भी हैरानी जताई है। रोहित ने एक इंस्टाग्राम पोस्ट के जरिए किंग कोहली को टेस्ट मैचों में भारत के एक सफलतम कप्तान को एक सफल कार्यकाल के लिए बधाई दी है और साथ ही आगे के लिए शुभकामनाएं भी दी हैं। रोहित ने अपने और विराट के साथ एक फोटो पोस्ट किया और कैप्शन में लिखा, हैरान हूं लेकिन कप्तान के तौर पर एक सफल कार्यकाल के लिए आपको बधाई देता हूं, आगे के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों आपको बता दें कि टी ट्वेंटी और वनडे मैचों की कप्तानी छोड़ चुके विराट अब किसी भी फॉर्मेट में भारत के कप्तान नहीं रह गए हैं। ऐसे में अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या रोहित शर्मा को टेस्ट की कप्तानी भी सौंप दी जाएगी और क्या एक बार फिर भारत में तीनों फॉर्मेट में एक ही कप्तान देखने को मिलेगा या फिर रेड बॉल में किसी नए नाम पर सिलेक्टर्स विचार करेंगे। दोस्तों आपके हिसाब से किसे होना चाहिए टेस्ट टीम का नया कप्तान? अपने जवाब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और क्रिकेट जगत की खबरों से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे YouTube channel cricket in India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।